हेलो विद्यार्थियों, टारगेट विद लक्ष्य के इस नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो आज से जो है आप सभी को 2020 का तीसरा सेट जो है वो सॉल्व करवाया जाएगा। तो इसमें आप लोग ध्यान दीजिए, सबसे पहले आपको यहाँ पर बहुविकल्पी क्वेश्चन दिए गए हैं और इसमें यहाँ पर ध्यान दीजिए जो पहला क्वेश्चन दिया गया क्वेश्चन है कि ठोस ए एक अति कठोर ठोस तथा गलित अवस्था में विद्युत रोधी है और बहुत उच्च ताप पर पिघलता है, वह किस प्रकार का ठोस है। यहाँ पर आपको दिया गया है आणविक, इसके अलावा आयनिक, धात्विक और सहसंयोजक। तो यहाँ पर जो इसका विकल्प नंबर फोर दिया गया है यानी कि सहसंयोजक, यहाँ पर ये सही होगा। याद रखिएगा कि जो सहसंयोजक ठोस होते हैं ये जो है ठोस तथा गलित अवस्था में जो है विद्युत रोधी होते हैं। ये आप लोग याद रखिएगा कि सहसंयोजक ठोस जो होते हैं ये गलित अवस्था में विद्युत रोधी होते हैं और बहुत उच्च ताप पर जो है पिघलते हैं। ये आप लोग इसके बारे में याद रखिएगा। तो यहाँ पर जो है इसका विकल्प नंबर फोर सही हो जाएगा। इसके बाद ध्यान दीजिए इसका क्वेश्चन नंबर खा, यहाँ पर क्वेश्चन है कि निम्न में न्यूनतम हिमांक वाला विलयन है। यहाँ पर आपको दिया गया potassium sulphate, sodium chloride, glucose, इसके अलावा यूरिया। तो आप लोग याद रखिएगा यहाँ पर जो इसका विकल्प नंबर वन दिया गया यानी कि पोटेशियम सल्फेट, इसका जो हिमांक होता है वो बहुत ही कम होता है, यानी कि न्यूनतम हिमांक वाला विलयन कौन सा होगा आपका, पोटेशियम सल्फेट। तो ये आप लोग यहाँ पर इसके बारे में याद रखिएगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए इसका क्वेश्चन नंबर गा, यहाँ पर निम्नलिखित चार रंगहीन लवणों के विलयन पृथक पृथक परखनलियों में रखे गए हैं तथा प्रत्येक में तांबे की एक पट्टी डुबोई गई है, कौन सा विलयन जो है अंत में नीला हो जाता है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए बात हुई है तांबे की पट्टी, यानी कि आप बोल सकते हैं सीयू, जिसे हम लोग बोलते हैं कॉपर, इसकी जो पट्टी है वहाँ पर इन सभी के विलयन में डुबोना है। तो यहाँ पर विलयन जो है कैसा हो जाएगा, नीला हो जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पर ध्यान दीजिए जिसमें प्रयोग हुआ है जिंक यानी कि जेडन, इसके अलावा इसमें प्रयोग हुआ है सीडी यानी कि कैडमियम, ये होता है आपका कैडमियम। इसके अलावा प्रयोग हुआ है लेड यानी कि पीबी, ये होता है आपका लेड। तो इन सभी को जो है यहाँ पर यानी कि जो विद्युत रासायनिक श्रेणी होती है उसमें जो है कॉपर से ऊपर रखा गया है, यानी कि जितने भी तत्व यहाँ पर हैं इन सभी को विद्युत रासायनिक श्रेणी में जो है कॉपर से ऊपर रखा गया है। और इसके अलावा जो आपका एजी है, यहाँ पर जो एजी दिया गया है इसे जो है कॉपर से नीचे रखा गया है। तो ये आप लोग याद रखें कि विद्युत रासायनिक श्रेणी में इन सभी तत्वों को जो है कॉपर से ऊपर रखा गया है, यानी कि चाहे तांबे से ऊपर रखा गया है। इसके अलावा जो सिल्वर है आपका, इसे जो है कॉपर से नीचे रखा गया। तो आपको ये पता होना चाहिए कि विद्युत रासायनिक श्रेणी में प्रत्येक तत्व जो होता है वो अपने से नीचे स्थित तत्वों को जो है उनके लवणों के विलयन से विस्थापित कर देता है। ये आप लोग याद रखेगा कि विद्युत रासायनिक श्रेणी में प्रत्येक तत्व जो है अपने से नीचे स्थित, जैसे जिंक है इससे नीचे क्या है कैडमियम, इसके अलावा कैडमियम से नीचे क्या है पीबी, उससे नीचे क्या है कॉपर। तो यहाँ पर याद रखिएगा प्रत्येक तत्व जो होता है वो अपने से नीचे स्थित तत्वों को जो है उनके लवण के विलयन से विस्थापित कर देता है, यानी कि उनके लवण के विलयन से अलग कर देता है। तो यहाँ पर जो कॉपर है ये यहाँ पर एजी को जो है उसके लवण के विलयन से विस्थापित कर देगा, क्योंकि कॉपर जो है एजी से ऊपर स्थित है। इसका मतलब ये कॉपर जो है यहाँ पर एजी को उसके लवण के विलयन से विस्थापित कर देगा और स्वयं यहाँ पर जो है सी you two plus, याद रखिएगा यहाँ पर सी you two plus ion में परिवर्तित हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर एजी को जो है इसके विलयन से विस्थापित कर देगा लवण के विलयन से, और यहाँ पर जो है स्वयं जो है सी you two plus ion में परिवर्तित हो जाएगा। और जो सी you two plus ion होता है इसका रंग नीला होता है, और इसका रंग नीला होने के कारण यहाँ पर जो विलयन होगा उसका भी रंग कैसा हो जाएगा, नीला हो जाएगा। इसका मतलब अगर यहाँ पर आप अभिक्रिया देखें तो ध्यान दीजिए सी यू जो है जब इसकी क्रिया आप इससे कराएंगे यानी कि ए जी एन ओ थ्री से, तो जब ए जी एन ओ थ्री से यहाँ पर अभिक्रिया होगी तो इसमें आपका बनेगा सी यू एन ओ थ्री का होल ट्वाइस, और इसके अलावा यहाँ पर हो जाएगा ए जी। इसको संतुलित करने के लिए यहाँ पर दो से गुणा करिएगा और यहाँ पर भी दो से गुणा हो जाएगा, तो ये जो बनेगा इसका कलर कैसा होगा, नीला होगा, यानी कि इस विलयन का कलर यहाँ पर नीला होगा। तो इसका मतलब यहाँ पर ध्यान दीजिए जो इसका विकल्प नंबर थर्ड दिया गया है ये सही होगा, क्योंकि सिल्वर जो है ये यहाँ पर तांबे यानी कि कॉपर से नीचे स्थित है विद्युत रासायनिक श्रेणी में, इसलिए यहाँ पर जो विलयन है इसका रंग कैसा हो जाएगा, नीला हो जाएगा। तो ये आप लोग यहाँ पर इसके बारे में याद रखिएगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन यहाँ पर है कि शून्य कोटि अभिक्रिया के वेग नियतांक का मात्रक है। तो यहाँ पर आपको जो है शून्य कोटि की अभिक्रिया के वेग नियतांक का मात्रक बताना है। तो अब इसके लिए ध्यान दीजिए मात्रक क्या होता है, शून्य कोटि के लिए मात्रक होता है मोल, याद रखिएगा मोल लीटर इनवर्स की पावर वन माइनस एन, इसके अलावा सेकेंड इनवर्स ये होता है मोल लीटर इनवर्स की पावर वन माइनस एन। अब यहाँ पर बात हुई है शून्य कोटि की, कि यहाँ पर क्या कहा गया है शून्य कोटि की अभिक्रिया के लिए, और शून्य कोटि की अभिक्रिया के लिए एन का मान कितना होता है, जीरो होता है। तो जब एन का मान आप यहाँ पर जीरो रख देंगे तो वन माइनस जीरो हो जाएगा। इसका मतलब यहाँ पर आएगा फिर मोल, इसके अलावा litre inverse, mole litre inverse, यहाँ पर पावर में वन, वन आप लिखें या फिर ना लिखें। इसके अलावा यहाँ पर दिया गया है सेकंड इनवर्स, तो इसका मतलब mole litre inverse second inverse. तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर आपको जितने भी विकल्प दिए गए हैं उन सभी में ये कहीं पर भी नहीं दिया गया, यानी कि जो ये विकल्प नंबर थर्ड है यहाँ पर क्या होना चाहिए, इनवर्स होना चाहिए, तब यहाँ पर इसका ये थर्ड नंबर विकल्प जो है सही होगा। तो आपको मात्रक याद रखना है, यहाँ पर विकल्प गलत दिया गया उसमें आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। याद रखिएगा शून्य कोटि की अभिक्रिया के वेग नियतांक का जो मात्रक होगा, मात्रक होगा मोल लीटर इनवर्स सेकंड इनवर्स, ये यहाँ पर जो है इसका मात्रक हो जाएगा। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। इसके बाद ध्यान दीजिए यहाँ पर अगला क्वेश्चन है कि सबसे अधिक क्षारकीय एमीन है। यहाँ पर दिया गया C two H five N H two, इसके अलावा सी एच थ्री का होल ट्वाइस एन एच, यहाँ पर दिया गया C H three N H two और यहाँ पर है सी टू एच फाइव का होल ट्वाइस एन एच टू। ये जो दिया गया है ये यहाँ पर सबसे अधिक क्षारकीय एमीन है, इसे बोलते हैं डाई एथिल एमीन। ध्यान दीजिए सी टू एच फाइव का मतलब एथिल, दो लगा है इसका मतलब डाई, तो डाई एथिल एमीन ये यहाँ पर जो है सबसे अधिक क्षारकीय एमीन है। याद रखिएगा यहाँ पर जो डाई एथिल एमीन दिया गया यानी कि विकल्प नंबर फोर है ये सही हो जाएगा। इसके बाद ध्यान दीजिए अगला क्वेश्चन है कि एस्कॉर्बिक अम्ल नाम है, यहाँ पर लिखा है विटामिन सी का, विटामिन ए का, विटामिन डी का या फिर विटामिन बी सिक्स का। तो एस्कॉर्बिक अम्ल जो है ये विटामिन सी का नाम होता है, यानी कि यहाँ पर इसका विकल्प नंबर वन जो है ये सही हो जाएगा। तो ये आप लोग याद रखिएगा कि एस्कॉर्बिक अम्ल जो है विटामिन सी का नाम होता है। अब इसके बाद ध्यान दीजिए क्वेश्चन नंबर दो का का, इसमें दिया गया कि एक धात्विक तत्व का क्रिस्टल जालक जो है घनी है, इकाई कोष्ठिका के प्रत्येक किनारे की लंबाई दो गुणे दस की घात माइनस आठ सेंटीमीटर है, धातु का घनत्व दो दशमलव पाँच ग्राम प्रति सेंटीमीटर क्यूब है, 200 ग्राम धातु में इकाई कोष्ठिकाओं की संख्या क्या होगी। तो यहाँ पर आपको इकाई कोष्ठिकाओं की संख्या ज्ञात करनी है। सबसे पहले ध्यान दीजिए यहाँ पर प्रत्येक किनारे की लंबाई आपको दी गई है, तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए आप किनारे की लंबाई, इसे आप ए से लिखेंगे, इसका मान आपको दिया गया है दो गुणे दस की घात माइनस आठ सेंटीमीटर इतना दिया गया है। इसके बाद ध्यान दीजिए यहाँ पर आपको घनत्व तो दिया गया है दो दशमलव पाँच ग्राम प्रति सेंटीमीटर क्यूब, घनत्व को लिखते हैं रो से, इसका मान दिया गया है दो दशमलव पाँच ग्राम प्रति सेंटीमीटर क्यूब इतना आपको दिया गया है। इसके अलावा ध्यान दीजिए यहाँ पर लिखा है 200 ग्राम धातु में इकाई कोष्ठिकाओं की संख्या ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले तो यहाँ पर हम लोग ज्ञात करेंगे एकक इकाई सेल का आयतन। तो यहाँ पर आप लिखिए एकक इकाई सेल, इकाई सेल का आयतन बराबर हो जाएगा ए क्यूब यानी कि भुजा क्यूब, इस प्रकार से आप यहाँ पर लिखेंगे। अब एक आप मान रखिए, यहाँ पर दिया गया दो गुणे दस की घात माइनस आठ का होल क्यूब इतना हो जाएगा। जब यहाँ पर आप इसका क्यूब करेंगे तो दो दूनी चार दूनी आठ हो जाएगा, गुणे दस की घात यहाँ पर ध्यान दीजिए आठ त्रिक चौबीस, ये हो जाएगा माइनस का चौबीस सेंटीमीटर क्यूब। ये यहाँ पर एकक इकाई सेल का आयतन आ गया। अब इसके बाद ध्यान दीजिए सूत्र होता है आयतन बराबर, आयतन बराबर द्रव्यमान बटे घनत्व। ये सूत्र होता है आयतन बराबर द्रव्यमान बटे घनत्व। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर बात हुई थी इसमें क्वेश्चन में 200 ग्राम धातु के इकाई कोशिकाओं की संख्या 200 ग्राम यहाँ पर आपको बताया गया है। तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, अब आप यहाँ पर लिखिए इसमें 200 ग्राम धातु का कुल आयतन, कुल आयतन ज्ञात करने के लिए यहाँ पर ध्यान दीजिए, आप लिखेंगे 200 बटे, क्योंकि ये तो हो गया आपका द्रव्यमान और घनत्व तो आपको क्वेश्चन में दिया गया है। घनत्व तो कितना दिया गया, 2.5 आपको क्वेश्चन में दिया गया 2.5। तो घनत्व की जगह पर मान रखेंगे आप, यहाँ पर हो जाएगा 2.5। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, दशमलव कैंसिल होगा तो ऊपर एक जीरो बढ़ जाएगा। अब 25 से आप 2000 को भाग करेंगे तो यहाँ पर इसका मान आ जाएगा 80 सेंटीमीटर क्यूब। तो यहाँ पर ये जो है 200 ग्राम धातु का आयतन आ गया है। इसके अलावा ध्यान दीजिए, यहाँ पर जो हम लोगों ने एकक इकाई सेल का आयतन ज्ञात किया है, तो यहाँ पर जो ये एकक इकाई सेल का आयतन ज्ञात किया गया है, इससे जो यहाँ पर 200 ग्राम धातु का कुल आयतन है इसको हम लोग भाग करेंगे तो यहाँ पर जो है कोशिकाओं की संख्या ज्ञात हो जाएगी। तो अब ध्यान दीजिए, यहाँ पर आप लिखिए इसमें इकाई कोशिकाओं की संख्या, इकाई कोशिकाओं की संख्या बराबर यहाँ पर आप लिखेंगे कुल आयतन, कुल आयतन और बटे में हो जाएगा इकाई, या फिर आप बोल सकते हैं एक एकक कोशिका का आयतन, एक एकक कोशिका का आयतन। अब इसमें हम लोग यहाँ पर मान रखेंगे, तो कुल आयतन ज्ञात किया गया है 80, तो यहाँ पर हो जाएगा 80 बटे, इसके अलावा ध्यान दीजिए एक एकक कोशिका का आयतन, इसका मान भी हम लोगों ने ज्ञात किया है, ये आप देख सकते हैं इसका मान ज्ञात किया गया है यहाँ पर ध्यान दीजिए आठ गुणे दस की घात माइनस चौबीस। तो अब ये मान यहाँ पर हम लोग रखेंगे इसमें, यहाँ पर हो जाएगा आठ गुणे दस की घात माइनस चौबीस, आठ से आप इसको भाग करेंगे तो आठ दहम अस्सी। तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पर हो जाएगा दस गुणे, जब ये ऊपर जाएगा तो दस की घात जो माइनस चौबीस है ये हो जाएगा प्लस चौबीस। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए इसका मतलब कितना हुआ एक, यानी कि दस की घात चौबीस और एक मिलकर कितना हो जाएगा पच्चीस, इतना हो गया। आप चाहे तो इसे ऐसा लिख सकते हैं एक गुणे दस की घात पच्चीस, ये जो है यहाँ पर इकाई कोशिकाओं की संख्या हो जाएगी। तो ये यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए क्वेश्चन नंबर खा, यहाँ पर क्वेश्चन है कि गन्ने की शक्कर के एक दशमलव एक सात ग्राम को 25 ग्राम जल में घोलने पर विलायक का क्वथनांक जो है 0.017 डिग्री सेल्सियस बढ़ जाता है। विलायक का अणुक उन्नयन स्थिरांक क्या होगा? गन्ने की शक्कर का जो अणुभार है वो है 342। तो सबसे पहले यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर बताया गया था कि एक दशमलव एक सात ग्राम को जो है 25 ग्राम जल में घोलने पर, इसका मतलब ये आपको यहाँ पर विलेय दिया गया है, इसको हम लोग मान लेते हैं स्मॉल डब्ल्यू से, इसका भार दिया गया आपको 1.17 ग्राम। इसके अलावा ध्यान दीजिए 25 ग्राम जल, ये आपका विलायक, इसको हम लोग मान लेते हैं कैपिटल डब्ल्यू से, यहाँ पर इसका मान दिया गया है 25 ग्राम, इतना हो गया। इसके अलावा ध्यान दीजिए यहाँ पर विलायक का क्वथनांक दिया गया है, इससे आप यहाँ पर लिखेंगे डेल्टा टी बी, इसका मान हो जाएगा zero point zero one seven degree Celsius, इतना हो गया। और यहाँ पर विलायक का अणुक उन्नयन स्थिरांक यानी कि के बी, इसका मान आपको ज्ञात करना है। और यहाँ पर ध्यान दीजिए अणुभार दिया गया है, इससे हम लोग मान लेते हैं कैपिटल एम से, इसका मान आपको दिया गया है 342। तो अब ध्यान दीजिए सूत्र होता है डेल्टा टी बी बराबर एक हज़ार गुणे के बी गुणे स्मॉल डब्लू बटे कैपिटल डब्लू गुणे एम, ये सूत्र होता है। अब इसमें यहाँ पर जो हम लोग मान रखेंगे तो यहाँ पर ध्यान दीजिए डेल्टा टी बी इसका मान आपको दिया गया है तो zero point zero one seven इतना हो जाएगा। इसके बाद ध्यान दीजिए एक हज़ार के बी इसका मान आपको ज्ञात करना है, स्मॉल डब्लू इसका मान दिया गया है वन पॉइंट वन सेवन इतना हो जाएगा। कैपिटल डब्लू इसका मान दिया गया है पच्चीस गुणे एम इसका मान दिया गया है तीन सौ बयालीस। इन सभी के मान आपको यहाँ पर दिए गए थे। तो अब ज्ञात करना है यहाँ से आपको के बी, तो ये ध्यान दीजिए दोनों इधर गुणे में आएंगे तो ये हो जाएगा zero point zero one seven गुणे पच्चीस गुणे तीन सौ बयालीस बट्टे, यहाँ पर ध्यान दीजिए ये एक हज़ार बट्टे में आ जाएगा इसके, तो यहाँ पर हो जाएगा एक हज़ार और गुणे ये भी बट्टे में आएगा तो वन पॉइंट वन सेवन इस प्रकार से इतना हो जाएगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए यहाँ पर, यहाँ पर अगर 25 से आप इसको कैंसिल कर दें तो यहाँ पर 25 से कम 25 ये हो जाएगा 25 चौको सौ और ये ज़ीरो लग जाएगा इस प्रकार से। तो यहाँ पर ये हो जाएगा के बी बराबर, यहाँ पर ध्यान दीजिए ये हो जाएगा तीन सौ बयालीस गुणे में हो जाएगा zero point zero one seven बट्टे में यहाँ पर हो जाएगा चालीस गुणे वन पॉइंट वन सेवन इतना होगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए आगे यहाँ पर हो जाएगा के।
बी बराबर, पहले तो आप 342 का गुणा आप 0.017 में करेंगे तो इसका मान जो आएगा लगभग पाँच दशमलव आठ एक चार इतना आएगा। उसके बाद 40 का गुणा आप इसमें करेंगे तो इसका मान जो आएगा वो लगभग आ जाएगा छियालीस दशमलव आठ। इसके बाद आपको छियालीस दशमलव आठ से इसको भाग करना है, तो जब भाग करेंगे तो ये आएगा ज़ीरो दशमलव एक दो चार इतना हो जाएगा। तो यहाँ पर आप ध्यान दीजिए उन्नयन स्थिरांक ज्ञात कर रहे थे, इसका मात्रक हो जाएगा यहाँ पर केल्विन किलोग्राम मोल इनवर्स, ये यहाँ पर जो है इसका आंसर हो जाएगा। इस प्रकार से आप यहाँ पर इसे सॉल्व करेंगे। अब इसके बाद ध्यान दीजिए क्वेश्चन नंबर गा, यहाँ पर है सिल्वर नाइट्रेट के किसी विलयन से 10 ग्राम सिल्वर प्राप्त करने में 1.24 एम्पियर विद्युत धारा प्रवाहित करने में कितना समय लगेगा। सिल्वर का परमाणु भार जो है वो 108 है। तो सबसे पहले ध्यान दीजिए यहाँ पर विलयन से 10 ग्राम सिल्वर प्राप्त करने के लिए, तो यहाँ पर ये आपको W का मान दिया गया है। यहाँ पर ध्यान दीजिए कैपिटल W, इससे आप लिख सकते हैं 10 ग्राम ये आपको दिया गया है। विद्युत धारा दी गई है, I का मान दिया गया है 1.24 एम्पियर। कितना समय लगेगा, T का मान आपको यहाँ पर ज्ञात करना है। तो सबसे पहले ध्यान दीजिए सूत्र होता है W बराबर कैपिटल E बटे nine six five zero zero into Q, ये यहाँ पर जो है सूत्र होता है। अब इसमें ध्यान दीजिए यहाँ पर जो ई दिया गया है इसे हम लोग बोलते हैं तुल्यांकी भार। ई जो होता है इससे बोला जाता है तुल्यांकी भार। तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए जो आपका ए जी प्लस है, यहाँ पर अगर प्लस ई करेंगे तो यहाँ पर जो है आपको ए जी मिल जाएगा, यानी कि सिल्वर मिल जाएगा। तो अगर हम लोग यहाँ पर ए जी का तुल्यांकी भार ज्ञात करेंगे, तुल्यांकी भार इसे हम लोग लिखते हैं ई से, तो तुल्यांकी भार बराबर हो जाएगा परमाणु भार, और परमाणु भार जो है आपको क्वेश्चन में दिया गया था 108। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए तुल्यांकी भार बराबर आप लिखेंगे परमाणु भार बट्टे इलेक्ट्रॉनों की संख्या यहाँ पर कितनी है वन, यानी कि वन, ये एक इलेक्ट्रॉन है, तो यहाँ पर एक से भाग करेंगे तो ये आ जाएगा 108 ग्राम। तो ये आ गया तुल्यांकी भार, यानी कि ई का मान आपको यहाँ पर मिल गया। तो अब इसमें ध्यान दीजिए, अब यहाँ पर हम लोग इस समीकरण में मान रखेंगे, इसको आप मान लीजिए समीकरण एक, और यहाँ पर लिखिए समीकरण एक से। तो अब यहाँ पर दिया गया है आपको W, W का मान आपको क्वेश्चन में दिया गया है 10 ग्राम। तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पर W का मान आप रखेंगे, तो अब इसके बाद ध्यान दीजिए यहाँ पर आपको पहले रखना है W का मान, तो ये हो जाएगा 10 बराबर E, इसका मान ज्ञात किया गया है 108 बट्टे में हो जाएगा nine six five zero zero into यहाँ पर दिया गया है Q, इस प्रकार से इतना हुआ। अब इसके बाद ध्यान दीजिए आपको पता होना चाहिए कि Q बराबर होता है I इंटू टी, ये होता है। तो Q की जगह हम लोग ये वाले मान रखेंगे। तो अब जब Q की जगह मान रखा जाएगा तो यहाँ पर हो जाएगा 10 बराबर एक सौ आठ बट्टे में हो जाएगा nine six five zero zero into इसकी जगह पे आई इंटू टी, इतना हो जाएगा। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए आपको टी का मान ज्ञात करना है, तो टी का मान ज्ञात करेंगे तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पर दिया गया है दस, ये इधर गुणे में आ जाएगा तो गुणे में हो जाएगा nine six five double zero, ये यहाँ पर बट्टे में आएगा, बट्टे में आ जाएगा एक सौ आठ गुणे आई भी यहाँ पर इसके बट्टे में आ जाएगा और आई का मान भी आपको क्वेश्चन में दिया गया था, इसका जो मान दिया गया आपको क्वेश्चन में ध्यान दीजिए वन पॉइंट टू फोर ये भी दिया गया है, तो यहाँ पर अब आप इसका भी मान रख दीजिए, तो यहाँ पर हो जाएगा टी बराबर, इसका जब गुणा करेंगे तो नाइन सिक्स फाइव, अब यहाँ पर हो जाएगा ट्रिपल ज़ीरो, बट्टे में हो जाएगा एक सौ आठ गुणे आई का मान रखेंगे वन पॉइंट टू फोर, तो अब आप लिखेंगे nine six five triple zero बट्टे यहाँ पर ध्यान दीजिए इन दोनों का जब गुणा करेंगे तो इसका मान जो आएगा वो लगभग आएगा एक सौ तैंतीस दशमलव नौ दो, और इसके बाद जब इससे आप इसको भाग करेंगे तो इसका मान आएगा सात हज़ार दो सौ पाँच दशमलव सात, और हम लोग समय ज्ञात कर रहे थे इसलिए सेकंड, तो ये यहाँ पर जो है इसका आंसर हो जाएगा। इस प्रकार से आप यहाँ पर समय ज्ञात करेंगे। अब इसके बाद ध्यान दीजिए क्वेश्चन नंबर घा, क्वेश्चन यहाँ पर ब्राउनी गति क्या है, इसका कारण क्या है, ब्राउनी गति को प्रभावित करने वाले कारक लिखिए। तो सबसे पहले आपको बताना है ब्राउनी गति क्या है। तो आपको पता होना चाहिए जो कोलाइडी कण होते हैं वो यहाँ पर जो है सदैव बहुत तेज़ी से जो है टेढ़े मेढ़े मार्ग पर गति करते हैं। जैसे कि मान लीजिए इस प्रकार से गति कर रहे हैं, फिर ऐसे गति कर सकते हैं, इस प्रकार से जो है वो टेढ़े मेढ़े मार्ग पर जो है गति करते हैं इस प्रकार से। तो यहाँ पर जो इनकी टेढ़ी मेढ़ी गति होती है इससे ही हम लोग बोलते हैं ब्राउनी गति। ये आप लोग याद रखेगा कि जो कोलाइडी कण होते हैं वो सदैव तीव्र गति से जो है टेढ़े मेढ़े गमन पथ पर जो है गति करते हुए दिखाई देते हैं, इसलिए इनकी गति को बोला जाता है ब्राउनी गति। तो वही यहाँ पर ध्यान इसमें बताया गया है कि कोलाइडी कणों की तीव्र टेढ़ी मेढ़ी गति को ब्राउनी गति कहते हैं और कोलाइडी कणों पर गति करते हुए परिक्षेपण माध्यम के अणुओं के असमान जो है प्रहारों के कारण ब्राउनी गति जो है उत्पन्न होती है, ये आप लोग याद रखिएगा। इसके अलावा कोलाइडी कणों का आकार और परिक्षेपण माध्यम की श्यानता जो है इसे प्रभावित करते हैं। तो आप लोग याद रखिएगा यहाँ पर ब्राउनी गति को जो है कोलाइडी कणों का आकार, इसके अलावा परिक्षेपण माध्यम की जो श्यानता है वो यहाँ पर इसे प्रभावित करती है। तो ये आप लोग यहाँ पर इसके बारे में याद रखिएगा। तो अगर आप सभी को ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद।